जैशे राम, सनातन ज्यान की गंगा में आप सभी सुधिजनों का पुना हारदी का विनंदन है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत कुछ जीमन में ऐसा घटित हो जाता है जो हमें अच्छा नहीं लगता। झाक है कि बहुत कुछ घटित होई जिससे हम बहुती प्रसंद हो जाते हैं। तो किसी विद्वान का कहना यह है कि जाद हमारे मन का हो रहा है सुधिन चाया व्हारो लिए हमारे लिए कुछ ने कुछ भलाई सोच रखी होगी इसलिए चित भी अपनी है पट भी अपनी है अगर मन का हो रहा है तो ऐसे ही मनपरसन है और अगर मन का नहीं हो रहा है तो कुछ इश्वर की प्लानिंग से हो रही है और विश्वास रखिए भगवान की योजना सबसे इस द्रिश्टांत में देखते हैं एक छोटे से गाव में एक छोटा सा मंदिर होता है मंदिर में एक सेवक होता है वही पर सेवा उगरा करता है और मंदिर में जो कुछ भी चढ़ावा उगरा होता है भोग उगरा लगता है उसी में से कुछ पंडी जी उस सेवक पो दे दिय परमेवाता करिया करते हैं और फिर दूसरे दिन उठता आ आ Когда आ थम्हें हिंवान के समक्ampa nov के लगता है और पहलों का काम कितना आसान है हे चुप चप दीन बर क्ड़े राते हैं और आप पर मेवा, मिष्ठान, सब कुछ चड़ता रहता है और एक मैं हूँ, सुबह से लेकर शाम तक परिश्रम करता रहता हूँ और तब भी मेरा गुजारा बड़ी मुश्किल से होता है सच मुच में आपका जीवन बड़ा ही असान है भगवान उस सेवक के सामने परकट हो जाते है स्वयम परकट हो जाते है और सेवक को कहते हैं है सेवक, जैसा आप सोच रहे हो वैसा बिल्कुल नहीं है सेवक कहता है नहीं भगवान मेरा जीवन बहुती कठिन पूर्वक है और आपका जीवन बहुत आसान है भगवान कहते हैं सेवक दीन भर मुर्ती बनके खड़े रहना इतना आसान काम नहीं है सेवक बोला नहीं प्रभू आप मुझे बहला रहे हैं आपका काम सबसे आसान है और मेरा काम बहुत मुश्रिट है भगवान समझाने की कोशिश करते हैं सेवक बोलता है भगवान देर किस बात की मुझे एक दिन के लिए भगवान बना दीजिए और आप मेरा डुटी संभाल लिजिए भगवान उसको समझाते हैं देखो सेवक मुर्ती बनके दीन भर खड़े रहना एक बड़े ही धर्य का काम होता है इतना धर्य किसी के पास नही होगा सेवक बोला प्रभू आप बहलाईए मत मुझे आप बना भगवान बना दीजिए और आप मेरी सेवक की डूटी एक दिन के लिए कर लिए या बगवान कहते हैं चलो ऐसा ही करते हैं आज आप बगवान बन जाओ और मैं सेवक बन जाता हूं परन्तु एक शर्थ है हम शब्द नहीं बोलना है, मुह खोलना तक नहीं है, इशारा करना भी नहीं है, एकदम मुर्ती बनके और सिर्फ देखते रहना है, सेवक न बोला ये कौन से मुश्किल काने, कर देते हैं, और दूसरे दिन सुबा में भगवान सेवक बन जाते हैं, और सेवक भगवान, कुछ स पर्स गिर जाता है वो ध्यान नहीं देते हैं निकल पड़ते हैं भग्मुर्ती बना हुआ सेवक वो सोचता है ये तो बहुत गलत हो गया उस सेट का तुम बटवा यहां पर गिर गया मुझे तो उसको बताना चाहिए कि आपका बटवा गिर गया है फिर उसको याद आता है क भगवान ने का नहीं नहीं मुह नहीं खुलना है चुपरा नहीं चलो भाई चुपरा जाते हैं थोड़े देर के बाद से एक बहुत है गरीब और दुखी व्यक्ति भगवान के मंदिर में आता है हाथ जोड़ करके रूने लगते हैं वो लेह भगवन एक तो वैसे ही मेरे घ तकलिफ मुझसे देखा नहीं जाता है कुछ तो दया किजिए इतना कहके वह जुक करके और भगवान को प्रणाम कर रहे हैं और जिससे में जुक करके वह बगवान को प्रणाम करते हैं उससे में उनको दिखाई पड़ता है कि महां पर एक पैसो से भरा हुआ बटवा गिरा ह हुआ है वह गरीब व्यक्ति उस पर उठा लेते हैं भगवान को धन्यवाद देते हैं भगवान आपकी लीला परमपार है आपने तुरत ही हमारी मनोकामना पूरा कर दी अब इससे में अपनी मां का इलाज भी करवा सकता हूं और बाल बच्चों के लिए कुछ दिन तक के जरत तो खाने-पने का होई जाएगा यह दिख करके यह जो सिवक बना हुआ है इसको बहुत गुस्सा आता है । ए, यह, कैसे कर रहा है यह वो बोलना चाहता है कि ये भगवान ने नहीं दिया है ये उस सेट का गिरा हुआ बटुआ है आप नहीं उठा सकते हो नहीं तो ये चोरी काला जाएगा फिर भी जैसे तैसे भगवान की आग्या है आप हमारी यात्रा को सफल बना है आपकी क्रिपा हम पर बनी रहे और वो बोल करके वो नीचे जुकता है और जुक करके भगवान को प्रणाम करता है ठीक उसी समय वो सेट जिसका बटुआ गिरा होता है वो पुलिस को लेके मंदिर में आ जाता है अब मंदिर में जब आता है तो देखता है कि वो नाविक जो है वो भगवान के चरणों के नीचे जुका हुआ है सेट बोलता है मेरे बाद ये नाविक आया है इसको आरेश्ट कर लिजे आपको पकड़ लिजे पुलिस उस बेकसूर नाविक को पकड़ने लगती है पकड़ के जब ले जाने लगते हैं तब जो सेवक जो भगवान बना है बोला अब बरदास नहीं होता अगर मैं अब भी चुप रहा तो एक बेकसूर व्यक्ती जिल के भीतर चला जाएगा और जो पैसा लेके चला गया है वो औराज करता रहेगा यह बहुत गलत हो रहा है यह बहुत अन्या हो जाएगा यह अन्या मुझे मैं नहीं कर सकता हूँ और इसलिए वो बोल पड़ते हैं पुलिस को बोलते हैं सुनो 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 मैं बगवान हूँ और मैंने देखा है, इनका परस गिरा हुआ था, उसको सोन सो गरीब आदमी लेकर के गया है, यह नाविक निर्दोष रहा है, इसको छोड़ दो, मैं भगवान हूँ और मैंने सब कुछ देखा है, उलिस उस नाविक को छोड़ देती है, और उस गरीब व्यक्ति को पकड़ के लेरा के जिल में डाग देती है, ऐसे ऐसे बहुत से दीन में उनवह होते हैं, शाम के समय में भगवान घुमफिर करके आ जाते हैं, और आते हैं उसके बाद से बोलते हैं, सेवक बताओ, सेवक अपने दीन भर की दिनचरिया बताने लगता है, और बोला पता है भगवान, आज मैंने एक नय होने से बचा लिया है, एक सेट का बटवा गिरा हुआ था, उसको एक गरीब ने उठा लिया था, और उसका दोष नाविक पर लग रहा था, मुझसे बरदास नहीं हुआ, मैंने बता दिया उनको, कि नाविक निर्दोष है, और वो पैसा तो वो गरीब नहीं करना है, तो सब कुछ गड़बर कर दिया, सेबक बोला, भाब बगवान बा, एक बेकसूर को मैंने बचा दिया, और एक कसूरवार को मैंने बेचवा दिया, इसमें मैंने कौन से गलती करा दिया, भगवान बताते हैं, वो नाविक, जो समुद्र यातरा पर निकलने कल समूद्र यातरा नकलने वाला है कल समूद्र में भह courageous तुफान आने वाला है और उस तुफान में वह बचना ही सकता है उसको बचाने के लिए और गरीब के घर का खर्चा चलाने के लिए ये जो सेट है ना ये सेट बहुत हेरा फेरी करके पैसा इकठा किया था इसका कुछ पैसा चला जाता इसका कुछ नहीं बिगड़ता और इसके कुछ पैसे से उस गरीब के घर का काम हो जाता और ये नाविक को समुद्र में जाने से रोकना यह मेरी प्लानिंग थी वो कुछ दिन जेल में रहा जाता और क्या होता जानतों बच जाती तुमने सब गड़बड कर दिया सब लेनी के देनी पड़ गई अब गरी पकड़ा भी गया उसेट का पैसा भी मिल गया और वह नाविक अपनी यातर नहीं है मुर्ती बने यहां पर इसलिए नहीं पड़ा रहता हूं मुर्ती बने बने यह सारी प्लानिंग करनी पड़ती है कि किस से कहां पर क्या निकलवाना है किस से कहां पर क्या पहुंचवाना है किसको कैसे रोकना है यह बहुत लॉंग प्लानिंग होती है और इसलिए आँ पर बुत बन के खड़ा राना पड़ता है तो उन्हें मेरे सब लांच उपड़ कर दिया किस लिए सची कहा गया है कि जादी MA हमारे मन का हो रहा है तो बहुत ही अच्छा है और अगर मेरे मन का नहीं हो रहा है तो भी अच्छा ही है क्योंकि वो भगवान की एक योजना के तहत हो रहा है और भगवान की योजना सर्वत्तम योजना होती है हमें भी भगवान के कारियों पर भरोसा करना चाहिए भगवान की जो भी शक्तियां है उसमें हमें आसकती करनी चाहिए भगवान की किसी योजना पर हमें शक नहीं करना चाहिए और हमें झाल, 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 झाल